पूरे देश में dewali के त्योहार का इंतजार हर किसी को रहता है। इसको धूमधाम से मनाने के लिए लोग एक महीने पहले से ही घरों को सजाने में, खरीदारी करने में और दोस्तों व रिश्तेदारों को गिफ्ट भेजने में जुट जाते हैं। dewali का त्योहार हिंदू धर्म के लोगों के लिए सबसे महत्वपूर्ण और बड़ा त्योहार माना जाता है। इस दिन भगवान श्री राम, माता सीता और भ्राता लक्ष्मण के साथ चौदह साल का वनवास काटने के बाद अयोध्या लौटे थे। dewali के दिन लोग घरों में दिए जलाते हैं, पटाखे जलाते हैं और खुशियां मनाते हैं। देश भर में जहां एक तरफ लोग dewali के पर्व पर घरों को रोशन कर मिठाई बांटकर खुशी मनाते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ भारत के एक गांव में dewali के दिन लोग शोक मनाते हैं। ये सुनकर आप हैरान जरूर होंगे, लेकिन ये सच है। दरअसल mirzapur के एक गांव में लोग dewali के दिन शोक मनाते हैं। इस दिन घरों में ये लोग दीपक नहीं जलाते और ना ही किसी तरह का जश्न मनाते। हैरान करने वाली बात तो यह है कि यह परंपरा सालों से यहाँ चली आ रही है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर क्यों इस गांव के लोग dewali के दिन जश्न की जगह शोक मनाते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं। mirzapur के जनपद के मड़िहान तहसील के अंतर्गत एक गांव आता है जिसका नाम है atari. इस गांव के दिन यहाँ के लोग जश्न मनाने की जगह शोक मनाते हैं। इस गांव के अलावा आसपास के कई गांवों में भी लोग dewali के दिन शोक मनाते हैं। इन सभी गांवों में रहने वाले चौहान समाज के करीब आठ हजार की आबादी सैकड़ों सालों से इस परंपरा को निभाती चली आ रही है। सैकड़ों सालों से यह अनोखी परंपरा आज तक चल रही है। दरअसल इन गांवों में बसे चौहान समाज के लोग खुद को अंतिम हिंदू सम्राट prathvirajchauhan का वंशज मानते हैं। चौहान समाज के लोगों का मानना है कि dewali के दिन ही mohmmadgauri ने सम्राट prathvirajchauhan की हत्या की थी। इतना ही नहीं, गौरी ने शव को गंधार में जलाकर दफनाया भी था। prathvirajchauhan के कत्ल का शौक लोग आज भी यहाँ मनाते हैं और इसी वजह से यहाँ के लोग इस दिन अपने घरों में दीपक नहीं जलाते, ना ही खुशियां मनाते हैं, बल्कि शोक मनाते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार।